Ruchira भाग तीन।
Ruchira तृतीयो भागः अष्टमवर्गाय संस्कृत पाठ्यपुस्तकम्। पृष्ठ संख्या अस्सी। द्वादशः पाठः। पाठ का शीर्षक है Kah Rakshati Kah Rakshitah. प्रस्तुत पाठ पर्यावरण पर केंद्रित है। हमारे जीवन में प्लास्टिक का इस सीमा तक प्रवेश हो चुका है कि हम इसके बिना दैनिक जीवन चलाने की कल्पना भी नहीं कर पाते, जबकि प्लास्टिक पर्यावरण के लिए घातक है। प्लास्टिक के बढ़ते हुए उपयोग पर प्रश्न चिन्ह लगाते हुए इस पाठ में पर्यावरण तथा प्रदूषण की समस्या के प्रति संवेदनशील समझ विकसित करने का प्रयास किया गया है। यह पाठ संवाद रूप में है। कई प्रदेशों की छात्राओं की इस संवाद में सहभागिता प्रदर्शित की गई है। पाठ इस प्रकार प्रारंभ होता है। काश्चन बालिकाः भ्रमणाय निर्गताः परस्परम् आलपन्ति। रिपंची, परमिंदर परमिंदर, एहि आगच्छ, उपवनं प्रविशामः। परमिंदर, अरे उपवनस्य द्वारे एव प्लास्टिकस्यूतकानि क्षिप्तानि इतस्ततः विकीर्णानि। पृष्ठ संख्या इकासी। कचनार, जनाः प्रमादं कुर्वन्ति। प्लास्टिक पुटकेषु खाद्यवस्तूनि गृहीत्वा भक्षयन्ति, परं तानि पुटकानि मार्गे यत्र कुत्रापि क्षिपन्ति। रोजलिन, महती इयं समस्या। अपि प्रविशामः। रिपंची, अस्तु प्रविशामः। सर्वाः उपवने प्रविशन्ति। कचनार, कुत्र उपविशामः? रिपंची, अस्मिन् काष्ठपीठे उपविशामः। सर्वाः उपविशन्ति। रिपंची, अपि पश्यथ, वयं यत्रोपविष्टाः तत्र कानि वस्तूनि सन्ति? परमिन्दर्। आमां, बहूनि वस्तूनि परितो विकीर्णानि। कचनार्। यथा स्यूतः, जलकूपी, कन्दुकम् इत्यादीनि। पृष्ठ संख्या बयासी। रोजलिन। हला, आत्मानमपि पश्य। चेनम्मा। आम् आम्, पश्यामि एव। मम सविधे कङ्कतं, कुण्डलं, केशबन्धः, घटिपट्टिका, कङ्कणम् इत्यादीनि सर्वाणि विराजन्ते। किमसि वक्तुकामा? रिपञ्ची। इदं ध्यातव्यं यदेतानि सर्वाणि वस्तूनि प्रायः प्लास्टिकेन निर्मितानि सन्ति। कचनार्। पूर्वं तु प्रायः कार्पासेन, चर्मणा, लौहेन, लाक्षया, मृत्तिकया, काष्ठेन वा निर्मितानि वस्तूनि एव प्राप्यन्ते स्म। अधुना तत्स्थाने प्लास्टिक निर्मितानि वस्तूनि परितः विकीर्णानि सन्ति। एतानि अल्पमूल्यानि अपि सन्ति। चेनम्मा। हो, कलमस्तु विस्मृतः। कोऽपि एतत् अनुमातुं शक्नोति यत् एकस्मिन् कलमे कति मसियष्टयः प्रयुज्यन्ते? परमिन्दर्। अनुमीयते यत् प्रत्येकं छात्रा प्रतिसप्ताहं स्वकलमे एकां मसियष्टिं पूरयति। तात्पर्यमिदमस्ति यत् एकस्मिन्नेव वर्षे न्यूनान्न्यूनं प्रायः पञ्चाशत् मसियष्टयः तया प्रयुक्ताः भवन्ति। चेनम्मा। परं किं वयम् एकस्मिन् वर्षे एकस्यैव कलमस्य प्रयोगं कुर्मः? सामूहिकस्वरः। नहि नहि, वर्षे तु प्रायशः बहवः कलमाः विलुप्यन्ते। रिपञ्ची। एका छात्रा त्रिषु मासेषु एकं कलमं क्रीणाति, अर्थात् एकस्मिन् वर्षे चतुरः कलमान् क्रीणाति। रोजलिन्। अपरं च कलमेन सह मसियष्टिः अपि प्लास्टिकावरणे समावेश्यते। तर्हि आहत्य प्रतिवर्षम् एका छात्रा प्रायः पञ्चाशन् मसियष्टीनां चतुर्भिः कलमैः चतुःपञ्चाशद्भिः आवरणैः प्रयोगं करोति। पृष्ठ संख्या तिरासी।
कचनार। भवतु, बहुधा प्रयुक्तस्य प्लास्टिकस्य दूरगामिनः घातकान् परिणामान् वयं न द्रष्टुं शक्नुमः। प्लास्टिकं कदापि न गलति, न च अपक्षीयते। यथा अन्यानि वस्तूनि विनश्य मृत्तिकायां विलीयन्ते। चेनम्मा। प्लास्टिकस्य मृत्तिकायां लयाभावात् अस्माकं पर्यावरणस्य कृते महती क्षतिः भवति। रिपञ्ची। एकेन पदार्थेन अपरः पदार्थः सृज्यते अथवा विनष्टं वस्तु मृत्तिकायां मिलति, परं प्लास्टिके इयं प्रक्रिया असंभवा एव। परमिंदर। कल्पयतु, यदि शतं वर्षाणि यावत् प्लास्टिक निर्मितानां पदार्थानां निर्माण प्रक्रिया पृथिव्यां प्रचलिष्यति तर्हि किं स्यात्? सर्वाः सखेदं विमृशन्ति। रोजलिन। अत्र विषादेन किम्? सर्वप्रथमं तु शिक्षकाणां सहयोगेन प्लास्टिकस्य विविधपक्षाः विचारणीयाः। अस्माकं प्रयासोऽपि पर्यावरणस्य पृष्ठ संख्या चौरासी। शब्दार्थाः। काश्चन। काः जमा चन। कुछ। चर्चयन्ति। चर्चा करते हैं। पुटकेषु। छोटी थैली में। इसी को पाउच भी कहते हैं। स्यूतः। थैला या थैली। जलकूपी। पानी की बोतल। हला। सखी के लिए संबोधन। कंकतम। कंघा या कंघी। कंकणम। कंगन। कार्पासेन। कपास से।
लाक्षया, लाख से। मृत्तिकया, मिट्टी से। विकीर्णानि, बिखरी हुई या फैली हुई। प्रमादम, आलस्य। काष्ठपीठे, लकड़ी की बेंच पर। आहत्य, कुल मिलाकर। मसीयष्ट्या, रिफिल से। न्यूनान्यूनम, न्यूनात् जमा न्यूनम, कम से कम। प्रायशः, प्रायः या लगभग। विलुप्यन्ते, लुप्त हो जाते हैं। अपक्षीयते, नष्ट हो जाता है। विलीयन्ते, विलीन हो जाते हैं। लयाभावात, लय जमा अभावात, लीन या नष्ट होने के कारण। सृज्यते, निर्मित किया जाता है। कल्पयतु, कल्पना कीजिए। विमृशन्ति, विचार करते हैं। पृष्ठ संख्या पचासी। अभ्यासः।
अभ्यास संख्या एक। उच्चारणं कुरुत। पञ्चाशत्, त्रिपञ्चाशत्, पञ्चपञ्चाशत्, सप्तपञ्चाशत्, अष्टापञ्चाशत्, षष्टिः, द्वाषष्टिः, चतुष्षष्टिः, पञ्चषष्टिः, नवषष्टिः, सप्ततिः, चतुस्सप्ततिः, पञ्चसप्ततिः, सप्तसप्ततिः, अष्टासप्ततिः, अशीतिः, द्व्यशीतिः, चतुरशीतिः, पञ्चाशीतिः, नवाशीतिः, नवतिः, त्रिनवतिः, पञ्चनवतिः, षण्णवतिः, शतम्। अभ्यास संख्या दो। अधोलिखितेषु पदेषु प्रयुक्तां विभक्तिं वचनं च लिखत। यथा भ्रमणाय यह पद है, इसकी विभक्ति चतुर्थी दी गई है तथा वचन एक वचन है। इसी प्रकार आगे के शब्दों में आपको विभक्ति और वचन बताना है। ये शब्द हैं
क,
वस्तूनि,
ख,
प्लास्टिकेन,
ग,
विकीर्णानि,
घ,
मसियष्ट्या, ङा, स्यूतकेषु,
च,
काष्ठपीठे,
छ।
पृथिव्याम्। अभ्यास संख्या तीन। एकपदेन उत्तरत। क। मसियष्टि जलकूपी प्रभृतीनि वस्तूनि केन पदार्थेन निर्मितानि? ख। उपवनस्य द्वारे कानि क्षिप्तानि सन्ति? ग। मृत्तिकायां किं वस्तु न कदापि विनश्यति?
घ। अस्माकं प्रयासः कस्य रक्षणे अपेक्षितः? पृष्ठ संख्या छियासी। अभ्यास संख्या चार। प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क। चेनम्मायाः सविधे कानि वस्तूनि आसन्? ख। पूर्वं प्रायः केन पदार्थेन निर्मितानि वस्तूनि प्राप्यन्ते स्म? ग। कानि कानि वस्तूनि पर्यावरणं दूषयन्ति? घ। प्लास्टिकस्य मृत्तिकायां लयाभावात् किं भवति? अभ्यास संख्या पाँच। अधोलिखितानां पदानां लकारं, पुरुषं, वचनं च लिखत। यथा सन्ति। आगे यह पद है। इस पद में उदाहरण के रूप में कौन सी धातु, क्या लकार, कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है, इसकी सूचना दी गई है। जैसे संति में अस धातु है, लट लकार है, प्रथम पुरुष है और बहुवचन है। इसी प्रकार आगे के शब्दों में आपको धातु, लकार, पुरुष और वचन को बताना है। ये शब्द हैं
क
कुर्मः,
ख
क्रीणाति,
ग
पश्य,
घ।
आगच्छ, ङा, प्रचलिष्यति।
अभ्यास संख्या छह। मंजूषातः अंकानां कृते पदानि चिनुत। यहाँ मंजूषा में संस्कृत में जिस प्रकार शब्दों को बताया जाता है, उस प्रकार शब्द लिखे गए हैं। ये शब्द हैं चतुः पंचाशत सप्तषष्टिः, द्वासप्ततिः, षडशीतिः, चतुर्नवतिः, सप्तनवतिः, पंचसप्ततिः, अष्टानवतिः। ये तो शब्दों में लिखे हुए हैं, लेकिन इसके आगे संख्या दिए गए हैं। मैं उसका उच्चारण हिंदी में करूँगा और आपको उसका संस्कृत रूप मंजूषा से चुनकर बताना है। ये शब्द हैं सड़सठ, अंठानवे, चौवन, चौरानवे, छियासी, संतानवे, बहत्तर, पचहत्तर। पृष्ठ संख्या सतासी। योग्यता विस्तारः। संस्कृत में अकारांत स्त्रीलिंग शब्द के रूप प्राप्त नहीं होते हैं, लेकिन लड़कियों के अकारांत नाम होते हैं। इनके उदाहरण हैं परमिंदर, रोजलिन, कचनार आदि। यहाँ प्रश्न उठता है कि किस रूप में इन नामों को संस्कृत में लिखा जाए। इसलिए इस पाठ में परमिंदर व्यंजनांत रूप में रखा गया है। संस्कृत में परमिंदर, रोजलिन, कचनार इन्हें व्यंजनांत मानकर रूप चलाए जाने चाहिए। परियोजना कार्यम। चलिए आगामी अवकाश में एक अभ्यास करते हैं। सुबह जगने से लेकर रात सोने के समय तक बाजार से आने वाली और प्रतिदिन काम में आने वाली वस्तुओं को ध्यान पूर्वक देखें और इनकी एक सूची बनाएँ। उनके लिए संस्कृत में क्या प्रयोग होता है यह जानने का प्रयास करें। सूची में हर वस्तु के नाम के आगे यह लिखें कि वह किस चीज की बनी है। इसमें प्लास्टिक की बनी हुई चीजों को छांटकर एक जगह लिखें और यह आकलन करने का प्रयत्न करें कि प्रतिदिन हम कितनी मात्रा में प्लास्टिक का उपयोग करते हैं।
संस्कृत में वाक्य में पहले अपि लगाने से वाक्य प्रश्नवाचक हो जाता है। जैसे अपि प्रविशामः तो इसका भाव होगा, क्या हम भीतर चलें? धातु, संयुक्त तुमुन प्रत्यय के अनुस्वार का लोप करके उसके आगे कामा या कामः जोड़ने से अमुक कार्य करना चाहने वाली अथवा चाहने वाला यह मुहावरेदार प्रयोग होता है। जैसे गंतुकामा, वक्तुकामा, कर्तुकामः इत्यादि। इस प्रक्रिया के आधार पर नीचे लिखे वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करें। क। राम क्या कहना चाहता है? ख। क्रिस्टीना कहाँ जाना चाहती है? ग। वह करना क्या चाहता है?
Ruchira भाग तीन। अभी आप सुन रहे थे आठवीं कक्षा के लिए संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक प्रस्तुति C I E T N C E R T.